कर दोस्तों सुवागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर और अगर आप हमारे YouTube चैनल पर रहें तो आप जरूर हमारे YouTube चैनल को सबसक्राइब करें तथ・ अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भोलें ताकि लाबरेरी में कोई भी आपके आपसे जोड़े वह रिलेटेड टॉपिक की वीडियो बनती है तो उसका नौटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे तो चले दोस्तों आज का लेक्चर हमारा हिंदी से रिलेटेड था जो जो हिंदी ब्याकरण की बात हम आज से सुरू करेंगे तो सबसे पहले बात होती है कि ब्याकरण जो है इसका जो संदी विच्छीद होता है वो होता है बी प्लस आ प्लस करण ठीक है करण और इससे में बन जाता है ब्याकरण अब ब्याकरण क्या है ब्याकरण वहां बिद्या है जिसके दोरा किसी भी भासा को सुद रूप से पढ़ने के लिए सुद रूप से लिखने के लिए जो बिद्या के जिस बिद्या की आवसकता होती है उसको ही ब्याकरण करते हैं जो क् énormément होते हैं पीहला आपको पता है one दूसरा आता है आपका सब्ध ऑता है किसरा आता है पदर ऐस चौथा आता है वाकिय जोतर आरहे हो और चार अंगों के दौरा किसी भी वहक्ता का निर्मान होता है सबसे पहले वर्ण बनता है वर्ण के बाद सब्द बनते हैं और सब्द बहुत सारे सब्दों से मिलके पद्द बनते हैं और पद्दों के बनने के बाद आपके वाक्य बनते हैं तो यह किसी भी ब्याकरल के चार अंग होते हैं जिसके द्वारा किसी भी भासा को आपको परव कि ब्याउस्थित एक ब्याउस्थित करम को ही आप वन माला कहते हैं जैसे कि हिंदी के वन माला में आपके बावन वन होता है अब यह वनों के बारे में हम आगे डिटेल से बात करेंगे आप जो किसी भी भासा का किस परकार से जब निर्मार किस परकार से होता है इसके बारे म कि उत्पति के लिए जो जिम्मेदार कारक है वो है आपके पास ध्वनी ठीक है अब जब ध्वनी निकलती है तो ध्वनी की बाद देरे-देरे इन ध्वनी का विकास होता है वण में वणों के द्वारा अक्षर बनते हैं अक्षर के बाद सब्द, सब्द के बाद बनते हैं वाकिया ठीक है इनका क्राम होता है जब ध्वनी निकलेगी तो जो निस्चित अर्थ देंवाली ध्वनजी को यह आप वण कहते हैं वण में ऑक्षर, अक्षर के बाद सब्द, पाद के बाद वाक्या अब अब flat किया अब तो अक्षर वे दोनिया होती है जिनने बोलने में उतार चड़ाव नहीं होता है जैसे कि आपके सभी जो स्वर है यह आपके अक्षर कहलाते हैं जबकि जो वर्ण होते हैं इनके वो चारण में इनके बोलने में आपके उतार चड़ाव देखने को मिलता है जैसे आपके जो सभी परकार के जो स्वर है और स्वर सहित ब्यांजन आपके अक्षर कहलाते हैं जबकि जो स्वर रहित ब्यांजन और स्वर ठीक है आपके वर्ण क प्रस्ट होगी होगी कि आपके जो वन है सबी वन आपके अक्षर नहीं होते हैं अब आज हम बात कर लेते हैं वन विचार के बारे में ठीक है जो आपकी वन माला है उस वन माला में वन विचार के बारे में हम बात कर लेते हैं तो आज वन्ड विचार, वन्ड विचार में जो हमारी वन्ड माला है, वन्ड माला में आपके स्वर है और ब्यंजन है और एक और हो जाता है इसमें अयोग वाख, अयोग वाख, योग न होने पर अभी जो साथ हो उसको अयोग वाख कहते हैं, स्वर अब जो हमारी मानक हिंदी है इस्टैनर्ड हिंदी है उसमें 11 स्वर है 33 बेंजन है और दो अयोगवाख हो गए तो कुल कितने होगे 33 44 और दो 46 ठीक इनकी संख्या होगी 46 तो जब आपकी मानक वर्ण की बात करेंगे तो आपकी हो जाएगी 46 और कुल वर्णों की बात करेंगे तो इनकी संख्या हो जाती है आपकी 52 कैसे होगी 46 प्लस चार आपके संख्या होगे प्लस दो आपके उत्षिक बेंजन होगे ठीक तो इसकी संख्या होगी आपकी 52 कौन आगर आपके लिए क्वेसंर आता है मानक वरño की संख्या है to 46 होगी और कुल वर्णों की संख्या आ जो हमारी कॉन माला है उसमें हैं आपकी 42 ठीक आप हम बात कर लेता है आज स्वरों के वारे में किस स्वर कौन कौन से होते हैं? आपको पता हैं ग्यारफ स्वर कौन कौन से हैं? आ, आ, इ, इ, उ, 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 इ, आ, इ, आ, इ, उ, और बी, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, और ग्यारा, ठीक, यह आपके स्वर हो गए, अयोग वा कौन कौन से होते हैं? अंग और अह, ठीक, ब्यांजनों की बारे में हम बाद में बात करते हैं, ठीक, अब, बात करते हैं, कि स्वर किसे कहते हैं? स्वर वे दोन्या होती हैं, स्वर वे दोन्या होती हैं, जिनके उचारन में किसी अण्य वन्य की सह contemptा की आवस्कता नहीं होती है, उने स्वर कहते हैं, अतार्त हम कह सकते हैं कि जो बिना किसी बादा के उचारित होते हैं उन ध्वनियों को आप स्वर्ग कहते हैं उचारन में कंट तालू का उप्योग होता है केवल ठीक कंट और तालू का उप्योग होगा जीब और उट का इसमें उप्योग नहीं होता है क्योंकि जीब और उट का अगर उप्योग करेंगे आप तो इससे बादा उत्पन होती है तो स्वरों के उचारण में केवल कंट और थालू का ही उप्योग होता है ये आपको याद रखनी है अब स्वरों के जो भेद हैं उसके बारे में हम बात कर देंगे स्वरों को बीविन परकार से भेद किया गया है सबसे पहले हम बात करेंगे उत्पति की आधार पर उत्पति की आधार पर स्वरों का भेद स्वरों के भेद ठीक है उुत्पति के आधार पे बात करेंगे तो सभसे पहला आता है इसमें मूल स्वर दूसारा आता है इसमें सान्दे्श सवर सान्दे सवर ठीक दीसरा है इसमें दीरग सवर ठीक अब जो मूल स्वर होता है कौन-कौन से हैं आपके पास चार मूल स्वर होता है अब ई उ और व यह आपकी चार मूल स्वर होता है इन मूल स्वरों के सयोग से आपके सांधे स्वर बनते हैं सुम्ह kardeşim यह साथय स्वर बोलते हैं इसको ठीक जैसे इसे अ हो गया, आए हो गया, वह गया और आउ हो गया ठीक है इस चार स्वर आपके साथय स्वर कहलाते हैं एक कैसे थे र differencea के ठीक है Kraira आप प्लस। यह से आपका क्या बन जाता आप क्या वन जा जाता टीक है ए की बात करेंगे तो A प्लस E से आपका A बन जाएगा O की बात करेंगे तो A प्लस O से आपका O बन जाएगा और A प्लस O से आपका O बन जाएगा यह आपके संधे सौर के लाते हैं और इनकी संक्या भी आपकी चार होती है इसके बाद आता है देर के सवर कुन से होता है जो आपके जो लॉआखंच होता है उनको में मूल सवरों के योग से बनने वाले सवर्ड आपके इनकी तीन संक्य कि तो इनको आप दीरुसवर करते हैं उत्तपत्य के आधार पे सवरों का बीभाजन इस परकार से किया है उसके बाद में हम चारन के याधार पर करेंगे कि उ चारन के आधार पर बात करेंगे तो पहला आता है रस्ष ऑस्वर और स्वर न दूसरा आता है परकाजिय ह्सहतु कि दर्थसवर प्लбशाड़ पांगर, और तीसरा आताव के पास प्लूत स्वर कभी-कभी आपके जो एक्जाम होते हैं उसमें डारेक्ट पूज लिया जाता है कि उचारण के आदार पे स्वरों का कितने परकार से आपका भेद किया जाता है ठीक तो हरस्वस्वर हो गया दीग स्वर प्लूत्वर हरस्वस्वर कुन से होते हैं जो आपके जिनको बोलने में कम मात्रा है यह कम समय की आवसकता होती है उनको हरस्वस्वर करते हैं जैसे अ हो गया ई हो गया उ हो गया और ली हो गया इनकी जो संक्या है यह चार होती है दीग स्वर की बात करेंगे कि उचारण में हरस्वस्वर स ज्यादा समय जिन स्वर्व को बोलने में लगता है उनको दीर को स्वर्व बोलते हैं जैसे आ, ए, उ, ए, आ, आ, ओ, और आ, ठीक तो इनकी संक्या कितने हो गया आपकी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, ठीक प्लूत स्वर्व की बात करेंगे तो प्लूत स्वर्व वे स्वर्व होते हैं जिनकी उचारण में हर स्वर्व से दो गुना का समय लगता है या दो मात्राओं का समय लगता है उन, उन स्वर्व को आपका प्लूत स्वर्व कहते हैं ठीक तो जो प्लूत स्वर्व होते हैं इनको आपको दर्शान के लिए एक सैंबल बनाये जाता है इस परकार का इसके दवरा दर्शाया जाता है सभी सवरों को आप लूट सवर के परकार से सकता है अजिक्थ सबी सवर अज्यरा के अग्यारा सवर को आप पुलुद तड्र सवर जैसे लिख सकता हैं. जैसे आपके राम होगद जैसे राम, राम है नहां वोडम तो इस परकार से जब आप समय की आवसक्ता होती है तो उसको दर्शाने के लिए आपके पर्योग किया जाता है इन किसंगे अग्यारा होती है लेकिन जो हिंदी भासा में पर्योग किया जाते हैं आठ पर्योग किया जाते हैं और जिसमें कि जो साथ होते हैं दीर होगे साथ दीर और प्लस एक आपका हरस्वा हरस्वा ठीक तो यह आपके आठ किया जाते हैं हरस्व में क्यों आउ का परयोग करते हैं ठीक ऑ प्लस वविंam ऑ प्लस भाई नहीं होता है क्योंकि यह हरस्वें भोले जाते हैं ठीक यह ऊ और वी लेकिन प्राचिनकाल में इसमें इनका प्लस वर्वर स्वा रहे हैं लेकिन जो बर्तवान में किया जाता है्क यह और आउका प् hurricane तो प्रूट सवरों की अगर बात करेंगे तो इनकी संक्या आठ माने जाएगे ठीक आठ अभी आठ इसमें पर्योकिया जाते हैं आठ कॉन-कॉन से हैं साथ आपकी जो दीर हो गई यह वाले यह तीर उसर और एक आपका हरस्व आपका ओ हो गया ठीक आठ हो गई तीसरे परकार से हम इनका बहित करते हैं ओस्ट आकरती के आधार पर जो हमारे जब हम इनका उचारण करते हैं तो हमारी ओंट किस परकार से परवर्थित होते हैं उसके आधार पर इन स्वरों का आप क्या करेंगे बहित करेंगे ओस्ट आकरती के आधार पर इस्वरों का बहि आते हैं आपकी एक्जाम में ठीक है ओंस्ट आकरती की याद है पर सुनों की वेध ठीक तो इसमें दो परकार के होते हैं वर्तुलित वर्तुलित स्वर और दूसरा होता है आपका अवर्तुलित स्वर अवर्तुलित वर्तुलित का मतलब होते हैं जब हमारा जो ओंट की आकरती विर्टा नमा हो जाती विर्टाकार अगर आपकी जब बोलते हैं तो जिस स्वर के उचारण में आपकी ओंटों की आकरती विर्टाकार हो जाती है उन स्वरों को वर्तुलित स्वर कहते हैं जैसे ओ, जैसे क्या होगे ओ नहीं जैसे ओ, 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 आओ, इन स्वरों को बोलने में आप देखोगे कि जो आपके जो मुह की आकर्ति है वो विर्ताकार हो जा रही है इसलिए इन स्वरों को आपका वर्तुलित स्वर कहते हैं अब वर्तुलित वे स्वर जिनको उचारण में हमारे ओटों की आकर्ति विर्ताकार नहीं हो रही है उनको अब वर्तुलित स्वर कहते हैं अब विर्ताकार आकर्ति हो जाएगी हमारे मुह की ठीक जैसे क्या होगे आप जब बोलोगी इनको बोलने में उचारण करोगी जब आ अनमाल लगा सकते हैं इनका किस परकार से हो रहा है जैसे आ हो गया इए इस लिए आई है ना तो इनके उचारण में आप देखोगी कि आपकी जो मुझ की आकरती है वह विर्ताकार नहीं हो रही है इसलिए इनको विर्ताकार आणको नहीं है चाएँ में इसके अचारण में ना जब देखोगे तो जो आपके उठै इसके परुसी परकार के भी है उनकी इस्तिति में कोई अंतर नहीं होता है इसलिए इसको क्या होते हैं उदासीन स्वार करते हैं उदासीन स्वार ठीक ये ना तो वर्तलित हैं और ना अवर्तलित उसके बाद जो हमारा चौथा परकार का जो भीत करने का तरीका होगा वो आपका जीवा के भाग कयादार पर जीवा के भाग कयादार पर इसमें तीन परकार के स्वर होते हैं पस्चे स्वर जो जीवा के पस्चे भाग से बोले जाते हैं 2020 तीसरे परकार आपके पास अग्रस्वर जन से आगे के भाग से बोले जाते हैं पस्च्य स्वर की बात करेंगे, तो इसमें आपके जैसे आप उचारन इनके साथ साथ जब आप उचारन भी करेंगे, तो आपको ज्यादा समझ मेंगे, जैसे आ, उ, उ, वो गया, उ, आ, उ, तो यह पांच स्वर हैं जिनका उचारण आपका पस्च भाग से किया जाता है जीवा की पस्च भाग से किया जाता है मद्यसवर की बात करेंगे तो मद्यसवर में आ आता है जैसे उचारन करेंगे आप जीवा का मद्य भाग है धनी जब इस से टकराती है तो यह अव का उचारन हो जाता है अगर वहाग के वहाग करेंगे तो जैसे ए आई वी तो यह आपके पांचवा आपके अग्रसवा कहलाते हैं जो कि जिवा के अग्रवाग से बोले जाते हैं कि पांचवा वहाग आपके पांचवा आप करने का तरीका होगा पांचवा वह जीवा वह तालों की इस्तिती की आदार्व है यह इसको कह सकते हैं कि मुह के खुलने के आदार्व है इसको कुलने के आदार्व हैं कुछ सब्सक्राव को मुह कम खुलना पढ़एगा कुछ को जादा खुलना पढ़एगा इसमें आपके चार परकार के होते हैं समवरित समवरित स्वर दूसरा आजागा इसमें अर्द समवरित स्वर तीसरा आजाता है इसमें विवरित स्वर और चोथा आजाता है इसमें अर्द समवरित स्वर का मतलब होता है बंद जब आपके जब आप स्वर का उचार कर रहे हैं तो आपका मुह बंद रहता है आपके मुह को आप जब आपको खोलना पड़ता है ठीक बंद मुह बंद मुह से निकल जाते हैं आपके पांच उस्वर अर्द की बात करेंगे तो ए आपके मुह पूरा खोल जाता है इसमें जैसे आ को जब आप उचार करेंगी तो आपका पूरा मुह खोल जाता है ठीक है इसको और क्या बोलता है मुह से बोलने में सबसे ज़्यादा मुह से बोलने में सबसे ज़्यादा जिस वन को चार्ण करने में मुह खोलता है वह आपका आ है यह आपका कभी-कभी पूरा भी लेता है कि सबसे ज़्यादा मुह किस वन के उचार्ण में एस्वर के उचार्ण में होता है तो वह होता ह आ अर्थ वीवर्ट की बात करेंगे जिसमें आदा ही मुझ खुलता है तो इसमें आपका आई हो गया और आउ हो गया आई और आउ ये आपके दो आपके अर्थ वीवर्ट कहलाते हैं कि इसके बाद अग्लत जो हमारा वीवर्ट करने का जो आधार होगा वह आपके छटों जो आधार होगा वह जाति के आधार पे अब देखो यहां भी जाती होती आपकी गॉल्णों की विजातिया होती है, पहले होता आपका सजातिये स्वर, सजातिये स्वर, और दूसरा आपका विजातिये स्वर, विजातिये स्वर, सजातिये स्वर वे स्वर होते हैं, जो कि उचारन अस्तान जिनका समान होता है, ठीक है, सजातिये स्वर जिनका समान उ उचारन होता है, जैसे ओ हो गया, आ हो गया, ठीक है, तो इनका उचारन लगबग अस्तान समाने होता है, मतलब जो आपकी मुँ होता है, और जो आपकी जीवा होती है, जीवा एक की जगे से लगबग आसपास सही आपके इनकी उचारन में अस्तान लेती है, जबकि ए हो गया और E हो गया है ना O हो गया और O हो गया तो इन सब्दों को जिनका उचारन अस्तान समान होता है इनको आपका सजातिय स्वर करते है और जिन स्वरों का उचारन अस्तान अलग-अलग होता है उन स्वरों को आप बिजातिय स्वर करते है जैसे A हो गया आई हो गया, ओ हो गया, अउ हो गया, ठiक, इनका उचाढ अस्तान अलग-लग होता है उसके बार जो अगला वेत करने का तरीका होगा, हम लोगों का वहगा परकृति के आधार पे, ठीक है परकृति के आधार पे के आधार पे परकर्थी के आधार पे दो परकार से होता है पहले अनुनासिक स्वर और दूसरा होता आपका अनुनासिक नुनासिक स्वर ठीक है इसको आपको निर नुनासिक भी बोल सकते हैं अनुनासिक का मतलब आपकी नाक से भी हवा आ रही है तो उसको बोलते हैं अनुनासिक का मतलब आपकी मुक से ही जब उचारन में अचारन आपका क्याव मुक से हो रहा है ठीक तो उसको बोलते हैं निर नासिक और अनुनासिक जब उचारन आपकी मुँ प्लस नासिक दोन से हो रहा है नासिक तो उसको बलते हैं अनो नासिक और निर्णासिक के वर मुह से उचारन हो रहा है निर्णासिक में क्या होता है कि जो जितने भी आपकी चंदर बिंदु वाले सब्द हैं वो सब्द आपके निर्णासिक रूप होता है किसी भी स्वार का निर्णासिक रूप चंदर बिंदु जिन में लगा होगा ठीक ही जैस जैसे क्या हो गया तो इसकी उपर चंत्र बिंदू लग जाता है तो इसे जब उचारण नासिक करेंगे तो मोंने स्वार्श को आपका उनोनासिक और निर्चिक रूप हो सकता है यहाना उं ऐ री है झाहना आपने देख्शोगा जैसे को गायक है यत संपटों करता तो इस परकार से करता हो उनौना सी परकार परकार से करते है पर आपके saari रही होगा अपने सुना वी होगा आपने जैसे कोई उचाल करने और जो इस परकार से उचारण कर जो इस परकार से खाल antil नेजांग करते हैं ऑंक निर नासिक जो आपका सामाने रॉप होता है 중요 hits काय। पर सोरों का उनको ध्मिर नासिक रहते हैं leda होलिए ही और मुओं से आपकी Wilmermind कि निक्ल लिए ठीक ही आफाओ आपका तोटल ढ़ता किस परकार्स करते हैं किस परकार सिभा देट किया जाता है इसके बारेमें हमने बात की अगली जो कुक्छा होगी उसमें हम बात करें की